हेलो स्टुडेंट्स आज हम डिसकस करने वाले एक प्रॉब्लम को जो कि कुछ दिन पहले मैं अल्रेडी उसको डिसकस कर चुका हूं उसका वीडियो आप देख चुके हैं उस वीडियो पर एक कमेंट आया है और कॉश्चन मैं आपको रिमाइंड करा दूँ जो कॉश्चन ज जो कमेंट किया था उन्होंने अपना नाम तो मुझे क्लियरली वीजिबल नहीं है इस में एंबीशियस वन लिखा हुआ है अब यह कोई स्टुडेंट भी हो सकते हैं या कोई टीचर भी हो सकते हैं कमेंट उनके यह है सर दिस मेथर्ड वी ओल्रेडी नो अज्यूम दा एम जी साइन थीटा टॉर्क एक्वल कांट वी गेट इट या नहीं कि अगर हम एम जी साइन थीटा और एम जी कॉस्ट थीटा की टॉर्क को अगर बैलन्स करके आंसर निकालने कोईशिकर हैं तो यह आ सकता है कि नहीं इस मेथर्ड से सॉलूशन बड़े जल्दी आता है लेकिन बिल्कुल आपका कहना ठीक है कि इस method से भी इसका answer आना चाहिए, तो हम try करते हैं कैसे कर सकते हैं इसको, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, जल्दी करने के लिए मैं mg के direct components लिखता हूँ, यहाँ पर, यह sphere है, जिसका mass m है, और mg sin theta, यह gravitational force का component, and this is the component of gravitational force, mg cos theta, यह obstacle है, इस obstacle की height कितनी है, h और theta बनाना मैं भूल गया हूँ, यह angle theta है, ठीक है, अब हम मान लेते हैं कि यह limiting condition है, और limiting condition में यहाँ से normal force कितना हो गया है, जीरो, normal force 0 हुआ है, और यह just sphere, अब topple करने ही वाला है, ठीक है, तो मैं आप टॉर्क लिखेंगे, तो mg sin theta का टॉर्क लिखता हूँ मैं, और टॉर्क किस के about लिख रहा हूँ, टॉर्क लिख रहा हूँ मैं, इस point के about, यानि की edge of the obstacle, edge of the obstacle मैं लिख रहा हूँ, इस obstacle की edge के about मैं टॉर्क लिखूँगा, इसको मैं point A बना देता हूँ, यह point A से लिख रहा हूँ, radius question में गिवन था, इसका कितना था, आर, तो यह जो distance है, इसको मैं मान लेता हूँ, यह distance कितनी है, r के बराबर radius r है, और यह height तो h थी ही, अब point A के about हम टॉर्क लेते हैं, तो taking torque about point A, तो point A के about mg का टॉर्क हम लिखते हैं, तो यह होगा mg sin theta, और जो perpendicular distance है, यह वाली, यह perpendicular distance कितनी हो जाएगी, यह distance होगी, r minus h के बराबर, तो यह हुगा r minus h, और इसका जो sense of rotation है, torque का, point A के about जो में लिख रहा हूँ, इसका sense of rotation कैसा है, anticlock by sense में है, इसके आज मैं torque लिखता हूँ, mg cos theta का, तो mg cos theta, और जो perpendicular distance है, इसकी, यह perpendicular distance है, इस perpendicular distance को हम लिख सकते हैं, कि यह distance कितनी है, यह है, r minus h, तो इसको लिखा जा सकता है, जो black ink से आप देख रहे हो, ठीक है, इस distance को हम लिख सकते हैं, under root, r square minus, r minus h का whole square, यह हमने distance को लिख लिख लिया है, और यह torque कि sense में है, point A के about, mg cos theta का जो torque हमने निकाला, इसका sense of rotation है clockwise, यहनि दोनों torque की direction है, वो opposite है, तो मैंने लिखा, net torque equal to zero, just balance की condition है, just balance हुए है torque, तो mg और mg तो cancel हो जाएगा, और मैं क्या करता हूँ, under root हटाने के लिख लिख दोनों तरफ square कर देता हूँ, तो यह मिलेगा, sin square theta, r minus h का whole square, equals to, cos square theta, into, यह under root हट जाएगा, साथी साथी होगा, r square minus r square minus h square plus 2rh के बराबर, left side में भी whole square open कर देते हैं, तो यह होगा, sin square theta into r square plus sin square theta h square minus 2rh sin square theta equals to, यहाँ पर r square से r square cancel हो जाएगा, और बचेगा, 2rh cos square theta minus h square cos square theta, राइट, अब देखिए, अब हम क्या करते हैं, कि, जो, यह है, sin square theta r square, यह तो as it is रहेगा, sin square theta h square, और h square cos square theta ही, इनको एक साथ लिखते हैं, तो r square sin square theta, r square sin square theta को हमने ऐसे लिखा रहे ने दिया, और h square को common लिया, तो यहाँ बचेगा, sin square theta plus cos square theta, इसी तरह से minus 2rh को common ले लेते हैं, तो यह होगा, sin square theta plus cos square theta, equal to 0, अब यहाँ से क्या बचता है, यह वाली जो टर्म है, इसमें sin square theta plus cos square theta हो जाएगा 1, तो इसको मैं पहले लिख रहा हूँ, h square, इसमें भी sin square theta plus cos square theta हो जाएगा 1, तो minus 2rh, और इस वाली term को अब मैं लिख रहा हूँ, इसको plus r square sin square theta equal to 0, यह equation number 1 है, यह quadded equation हमको मिल गई है, h में, अब हम इसको solve करते हैं, तो h equal to minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a, जो की बढ़ी ही common equation उससे हम solve कर रहे है, तो h equal to minus b, यानि की plus 2r plus minus under root b square हो जाएगा 4r square minus 4ac, a यानि की 1 ही रहेगा, और c कितमा है, r square sin square theta, तो r square sin square theta upon 2, अब इसको simplify करें, तो यह कितना बचता है, अब यह बचेगा, h equal to 2r plus minus, अब 4r square कॉमा निकाल देते हैं, तो यह आएगा 2r, under root, 1 minus sin square theta, 1 minus sin square theta, upon 2, और इसमें से भी 2 cancel हो जाएगा, यह 2, 2, 2 cancel कर देते हैं, तो h equal to r को, अगर हम कॉमार ले ले लें, तो यह बचे का 1 plus minus, 1 minus sin square theta हो जाएगा, cos square theta, और under root cos square theta को हम लिख सकते हैं, cos theta, तो अब h की value आती, r 1 plus minus cos theta, तो obviously हम 1 plus cos theta, यानि कि r plus r cos theta, इसको तो हम exclude करेंगे, plus sign को, क्योंकि obstacle की अगर height, radius से ज़्यादा हो जाएगी, तो यह कभी भी, टॉपल हो गई नहीं, अगर obstacle की height, radius से ज़्यादा हो जाती है, तो यह टॉपल नहीं करेगा, तो obviously most acceptable answer, हमारे लिए क्या हो जाता है, r 1 minus cos theta, and this is the answer, तो जो method से, आप इसको करना चाहते थे, उसको हम इस तरह से, कर सकते हैं, इसके बाद भी, अगर कोई doubt है या confusion है, तो आप मुझे को message करना, क्योंकि अभी मैं कहीं बाहर गया हुआ था, तो मैंने बड़े जल्दी जल्दी में, इसका solution बनाया हुआ है, ठीक है, thanks for watching.